दोस्तों, English Grammar की सीरीज की ये दूसरी वीडियो है। यदि आपने पहली वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप जाके देख लें। पहली वीडियो में हम लोग कुछ बेसिक टर्म के बारे में बात किए थे और फिर बेसिक से ही हम लोग Parts of Speech में आए थे और फिर हम लोगों ने Noun को शुरू किया था। दोस्तों, Noun क्या है? एक नेमिंग वर्ड है और नेमिंग वर्ड कितने तरह के हो सकते हैं? दो तरह के हो सकते हैं। चाहे तो वो नाम आपको दिखेगा या फिर वो नाम आपको नहीं दिखेगा। जो नाम को आप देख सकते हैं उसे क्या बोलेंगे? विजिबल। और जो नाम को आप देख नहीं सकते हैं, जिसे आप केवल फील कर सकते हैं, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? फील ओनली। फिर मैंने आपको बताया था विजिबल में तीन तरह के नेम होंगे, चाहे तो वो किसी पर्सन का नेम होगा या किसी प्लेस का नेम होगा या किसी थिंग का नेम होगा। थिंग में ही आपका एनिमल्स वगैरह भी सारा आ जाएगा। उसके बाद हम लोगों ने बात किया था कि हम लोग कैसे कोई नेम किसी पर्सन का है, किसी प्लेस का है, किसी थिंग का है या फिर वो फील ओनली में आएगा, उसको कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों, इसको पहचानने के लिए हम लोग को थोड़ा सा और जानकारी होना चाहिए Parts of Speech के अदर उन भाइयों का जिसे हम लोग pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection के नाम से जानते हैं। यदि हमें इन चीज़ों का थोड़ा-थोड़ा अगर नॉलेज होगा तभी हम लोग Noun को बढ़िया तरीके से समझ सकते हैं। तो चलिए मैं आपको थोड़ा-थोड़ा उन सभी के बारे में बता देता हूँ ताकि आपको Noun को समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो हम लोग पहले बात करेंगे Pronoun की। तो Pronoun क्या है? ये Noun को रिप्रेजेंट करता है। कोई भी ऐसा वर्ड जो Noun को रिप्रेजेंट करेगा वो कहलाएगा Pronoun. जैसे मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, इसमें है many of the boys were there. यहाँ देखिए मेनी ऑफ द बॉयज़, बहुत से लड़के, बहुत से लड़के, तो बहुत से क्या है? लड़के हैं। तो लड़कों में से बहुत, तो जो लड़का है द बॉयज़ है, ये लोग, ये जो बॉयज़ है ये क्या है? एक Noun है और इसे रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? मेनी। मेनी क्या कर रहा है? इन बॉयज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर मेनी क्या होगा? Pronoun होगा। तो देखिए जो Noun को रिप्रेजेंट किया, जो Noun को रिप्रेजेंट किया वो क्या कहलाया? Pronoun. चलिए इसके आगे बात करते हैं। जो Noun और Pronoun में डिटेल्स ऐड करे, जो Noun और Pronoun में डिटेल्स ऐड करेगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Adjective. क्लियर है? जो Noun और Pronoun में डिटेल्स ऐड करेगा वो क्या कहलाएगा? Adjective. जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, वॉल। वॉल, वॉल क्या है? Noun. वॉल क्या है? Noun. इसके आगे यदि मैं प्रीफिक्स में ऐड कर दूं ब्लैक, प्रीफिक्स में ऐड किया मैंने ब्लैक, अब ये क्या बन गया? ब्लैक वॉल, काली दीवार। तो वॉल Noun था और दीवार काली है। दीवार के बारे में डिटेल में बता रहा है कि ये दीवार क्या है, काली है। और जो वर्ड डिटेल देता है किसी भी Noun या Pronoun का, वो क्या कहलाता है? Adjective. तो यहाँ पर ब्लैक क्या है? Adjective. चलिए मैं फिर से एक एग्जांपल लेता हूँ, वॉल फिर से ही लेता हूँ, वॉल ही रहेगा। चलिए वॉल हमने देखा कि Noun है। चलिए अब इसके आगे मैंने पेंटेड जोड़ दिया, अब ये क्या बन गया? पेंटेड वॉल, मतलब दीवार रंगी हुई है पहले से। तो ये पेंटेड क्या कहलाएगा? Adjective. आप बोलोगे पेंटेड Adjective कहलाएगा, ये तो Verb है, Verb, Verb का थर्ड फॉर्म है। हाँ, Verb का थर्ड फॉर्म है, लेकिन देखिए ये वॉल जो Noun था उसमें क्या कर रहा है? डिटेल ऐड कर रहा है कौन? पेंटेड। और जो वर्ड डिटेल ऐड करेगा Noun में या Pronoun में, उसे हम लोग क्या कहेंगे? Adjective. क्लियर है दोस्तों? वैसे तो Adjective, Conjunction, Preposition, Interjection ये सभी में भी डिटेल्स ऐड करने का काम करता है, लेकिन अभी हम लोग उसके बारे में नहीं देखेंगे, ठीक है। अभी हम लोग बस केवल इतना जानेंगे कि जो वर्ड Noun या Pronoun में डिटेल्स ऐड करेगा, उसके बारे में बताएगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Adjective. चलिए यहाँ तक क्लियर है। अब नेक्स्ट आता है हमारा Verb. तो Verb को हम लोग कैसे देखेंगे? कोई ऐसा वर्ड जो किसी सेंटेंस में एक्शन का काम कर रहा होगा, कोई ऐसा वर्ड जो किसी सेंटेंस में एक्शन का काम कर रहा होगा, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Verb. जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, Ram plays cricket. Ram plays cricket, तो क्रिकेट खेलने का काम कौन कर रहा है? राम। और क्या हो रहा है यहाँ पर? एक्शन क्या हो रहा है? खेलने का। प्लेज क्या है यहाँ पर? एक्शन को शो कर रहा है, तो प्लेज यहाँ पर क्या है? Verb है। यहाँ पर प्लेज क्या था? एक्शन को शो कर रहा था, तो एक्शन क्या होता है? Verb. जहाँ पर भी एक्शन दिख जाए वो क्या कहलाएगा? Verb. लेकिन क्या एक्शन होना Verb को ही शो करेगा? क्या एक्शन ही रहेगा तभी वो Verb हो सकता है? बस केवल एक्शन काफ़ी नहीं है। मैं आपको एक एक और एग्जांपल देता हूँ। जैसे मैंने बोला I have a new bike, I have a new bike. चलिए देखिए तो यहाँ पर कोई एक्शन को शो कर रहा है क्या? ना तो आई कर रहा है, ना तो हैव कर रहा है, ना तो बाइक कर रहा है, ना तो न्यू कर रहा है, ना तो आ कर रहा है। I have a new bike, यहाँ पर कहीं पे भी कोई एक्शन नहीं है। लेकिन आप इस हैव को देखिए, क्या ये Verb है? क्या ये Verb है? हाँ, ये Verb है।
देखिए यहाँ पर जो हैव है वो पोजीशन का काम कर रहा है, ये पोजीशन को दिखा रहा है, और ये हैव क्या है? Verb है। तो हम लोगों ने क्या देखा, अगर कहीं कोई पोजीशन दिख जाए तो वो क्या कहलाएगा? Verb. मैंने बोला अगर कहीं कोई एक्शन दिख जाए तो वो क्या कहलाएगा? Verb. और फिर बोला कहीं कोई पोजीशन दिख जाए तो वो क्या कहलाएगा? Verb. क्या एक्शन और पोजीशन ही काफ़ी है? तो मैं फिर से बोलूँगा नहीं। मैं फिर से आपको एक, एक और एक और एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे मैंने बोला I am a good teacher, मजाक कर रहा हूँ, नहीं हूँ। जैसे मैंने बोला I am a good teacher, क्या यहाँ पर कोई एक्शन दिख रहा है? क्या कोई पोजीशन दिख रहा है? नहीं। पर क्या यहाँ पर कोई Verb है? आप बोलोगे एम क्या है? Verb है। पर देखिए ना तो एक्शन दिख रहा था ना पोजीशन दिख रहा था, पर भी एम क्या है? Verb है। और यहाँ पर एम किस चीज़ को शो कर रहा है? हैपनिंग को शो कर रहा है। एम किस चीज़ को शो कर रहा है? हैपनिंग को शो कर रहा है कि मैं गुड टीचर हूँ, मैं गुड टीचर हूँ, यहाँ पर हैपनिंग को शो कर रहा है। तो फिर हम लोग क्या बोलेंगे, अगर कहीं कोई एक्शन या कोई पोजीशन या कोई हैपनिंग दिख जाए तो हम लोग क्या बोलेंगे, वो वर्ड क्या है? Verb है। चलिए आगे बात करते हैं Adverb की। तो कोई ऐसा वर्ड जो क्या करे, Verb में डिटेल्स ऐड करे, कोई ऐसा वर्ड जो Verb में डिटेल्स ऐड करे उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Adverb. अब हम लोग एक बेहद ही सुंदर सा वर्ड लेने जा रहे हैं जिसका नाम है Preposition, जिसका नाम है Preposition. और Preposition का काम ये है कि वो अपने आने वाले जो बाद के जो वर्ड होंगे, अपने से बाद वाला जो वर्ड होगा उसका रिलेशन उस सेंटेंस के किसी वर्ड से करेगा। Preposition क्या करेगा, अपने आने वाले बाद वाले वर्ड से उस वर्ड का रिलेशन सेंटेंस के किसी और वर्ड से रिलेट करेगा। यानी Preposition किस चीज़ का काम करता है? रिलेशन बनाने का। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, Ankit went Rohan, Ankit went Rohan, या लीजिए I went Rohan. क्या ये सेंटेंस क्लियर है? क्या ये सेंटेंस क्लियर है? आप बोलोगे नहीं। पर क्या इसमें कुछ हम लोग ऐड कर सकते हैं? आप बोलोगे हाँ ऐड कर सकते हैं। चलिए हम लोग इसमें टू ऐड करते हैं। अंकित वेंट टू रोहन या I went to Rohan. तो अब ये सेंटेंस क्लियर है? हाँ ज़रूर है। तो यहाँ पर देखिए टू क्या कर रहा है, रोहन से किसका रिलेशन बना रहा है? वेंट से।
रोहन का रिलेशन बना रहा है वेंट से कि रोहन वेंट पास गया, अंकित वेंट टू रोहन या I went to Rohan. Went और रोहन में क्या बन रहा है? रिलेशन बन रहा है। इस टू के जुड़ जाने के कारण वेंट और रोहन के बीच में क्या बन रहा है? रिलेशन बन रहा है कि वो उसके पास गया या उसके पास वो आया। ठीक है, तो यहाँ पर Preposition था कौन? टू, और टू क्या किया? रिलेशन बनाने का काम किया। देखिए रिलेशन बनाने का काम कर रहा है, एडिशन का काम नहीं कर रहा है, उसके साथ जुड़ नहीं रहा है। अगर जुड़ जाए तो वो कहलाएगा Conjunction. जैसे मैं बोलता हूँ Ankit and Aman are my best friend, Ankit and Aman are my best friend. तो यहाँ पर देखिए अंकित और अमन, अंकित और अमन को जोड़ने का काम कौन कर रहा है? एंड। अंकित एंड अमन, तो एंड यहाँ पर क्या कहलाएगा? ये जोड़ने का काम कर रहा है, और जो जोड़ने का काम करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? Conjunction. तो जो वर्ड जोड़ने का काम करे उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Conjunction. ठीक है, क्लियर है। जो वर्ड रिलेशन का काम करे, जो वर्ड रिलेट करे, एडिशन नहीं, रिलेट करे, उसके साथ संबंध बनाए, रिलेट करे, लेकिन ऐड नहीं करे, उसे हम लोग क्या बोलेंगे? Preposition. और जो वर्ड एडिशन का काम करे वो वर्ड क्या कहलाएगा? Conjunction. क्लियर है। अब एक लास्ट टर्म बच गया, वो क्या है? Interjection. Interjection. तो अगर आपको किसी वर्ड में कहीं पे भी कोई इमोशन दिख जाए, वो ना तो Noun होगा, ना तो Pronoun होगा, ना Adjective होगा, ना Verb होगा, ना Adverb होगा, ना Preposition होगा, ना Conjunction होगा, इन सभी में से कुछ नहीं होगा। और वैसा कोई वर्ड दिख जाए जो Parts of Speech के उन पहले सात वाले में से कोई भी नहीं होगा और बस केवल इसमें कोई इमोशन दिख रहा होगा, वो वर्ड क्या कहलाएगा? Interjection. जैसे हम लोग कोई खुशी में या गम में, खुशी रहा तो बोल देते हैं हुर्रे, हिप हिप हुर्रे करते हैं ना। जैसे दुख में हम लोग बोल दिए अलाश। कोई टीम मैच जीत गया उसमें हम लोग भी खेल रहे थे तो क्या करते हैं, जब चिल्लाने लगते हुई हुई चिल्लाते हैं कि नहीं, तो क्या उस हुई हुर्रे ये सब का कोई मीनिंग था क्या? कोई मीनिंग नहीं था, पर उसमें हम लोग का इमोशन दिख रहा है कि हम लोग खुश हैं या दुख हैं। ठीक है, तो अगर किसी वर्ड में कोई इमोशन दिखे तो वो क्या कहलाएगा? Interjection. तो यहाँ तक क्लियर है? क्लियर है, चलिए ठीक है। तो अब हम लोग बात करेंगे फिर से वही Noun की। चलिए आज क्या बात करेंगे, अब इसको अगले क्लास में बात करते हैं। चलिए बस आज के लिए बस इतना ही। इस वीडियो को भी पहले वीडियो की तरह ढेर सारा प्यार दें। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।